नमस्कार, मैं हूँ रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News channel. Expressway निर्माण के क्रम में पर्यावरण नियमों के उल्लंघन पर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण NHAI पर NGT यानी कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने 45 करोड़ का जुर्माना लगाया है। मंगलवार को NGT के चेयरमैन जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव, जस्टिस सुधीर अग्रवाल और डॉक्टर ए सेंथिल वेल की पीठ ने हाजीपुर गांव के प्रेम मोहन गौड़ की याचिका पर यह फैसला सुनाया है। यह फैसला किन किन बातों को लेकर लिया गया है, चलिए वो आपको बताते हैं। दरअसल याचिकाकर्ता ने NHAI पर Gurugram के सोहना तहसील के हाजीपुर और नूंह के किरंज गांव में डीएनडी फरीदाबाद के एमपी दिल्ली बड़ौदा मुंबई एक्सप्रेसवे के निर्माण के दौरान पेड़ काटे जाने, चारागाह खराब किए जाने, जल निकासी के नाले ध्वस्त किए जाने के साथ पंचायती रास्ते बर्बाद किए जाने और सरकारी संरक्षित तालाब को पाट दिए जाने जैसे आरोप लगाए गए थे। साल 2022 में लगाई गई इस याचिका के फैसले में NGT ने कहा है कि NHAI तीन महीने में जुर्माने की राशि हरियाणा राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के पास जमा करे। वह ऐसा नहीं करते हैं तो राज्य के मुख्य सचिव दो महीने में सड़क तोड़कर नालों, जोहड़ और चारागाह को पुनर्स्थापित करने का काम करें, जिसमें प्रेम मोहन द्वारा दिए गए प्रमाणों की पुष्टि करने के लिए और विवादित स्थल के तथ्यों की पुष्टि के लिए NGT ने उपायुक्त Gurugram की अध्यक्षता में एक सरकारी टीम का गठन किया था। इस टीम ने पिछले साल जुलाई में मौके का मुआयना कर NHAI को सभी मुद्दों पर दोषी पाया और अपनी रिपोर्ट में हर पर्यावरण उल्लंघन का विस्तार से उल्लेख किया। विस्तृत रिपोर्ट के मद्देनजर NGT के न्यायाधीशों ने NHAI को उल्लंघन किए हुए मुद्दों पर उपचारात्मक कार्रवाई करने का मौका दिया और अनुपालन रिपोर्ट जमा करने का आदेश दिया, जिसमें अपनी अनुपालन रिपोर्ट में NHAI ने पर्यावरणीय उल्लंघन को सिरे से खारिज कर दिया था। इसके बाद कोर्ट में सभी सत्रह प्रतिवादियों के वकीलों की वादी वकील से बहस हुई। बहस में कोर्ट ने NHAI को तथ्यों के साथ सभी मुद्दों पर दोषी पाया। इसके बाद नवंबर में अंतिम सुनवाई के बाद अपने फैसले को सुरक्षित रख लिया। मंगलवार को लगभग तीन महीने के अंतराल के बाद NGT ने अपना आखिरी फैसला खुली अदालत में सुनाया। अपने फैसले में अदालत ने पहले इस तथ्य पर प्रकाश डाला कि जो मुद्दे पर्यावरण से संबंधित नहीं हैं, जैसे पंचायत रास्तों का खराब होना या नए निर्मित रोड की अलाइनमेंट सही नहीं होना आदि के लिए वादी प्रेम मोहन गौड़ उचित मंच यानी उचित न्यायालय के समक्ष अपना अभियोग दर्ज करवा सकते हैं, क्योंकि ये मसले NGT के क्षेत्राधिकार में नहीं आते। अपने 112 पेज के फैसले में NGT ने पर्यावरण के नुकसान पर NHAI को कड़ी फटकार लगाते हुए कहा है कि सड़क तोड़ देनी चाहिए, मगर सामुदायिक हित और राजस्व को देखते हुए इसे नहीं तोड़ा जा सकता है। पर्यावरण हित में अनुमति लिया जाना कोई औपचारिक नहीं है। NGT ने NHAI पर जुर्माना लगाने के लिए इस सिद्धांत का अनुसरण किया कि परियोजना के मूल्य का 10 प्रतिशत तक का जुर्माना लगाया जा सकता है और 5 प्रतिशत तक को औसतन लगता ही है। इसलिए परियोजना का मूल्य 908 करोड़ रखते हुए 5 प्रतिशत के हिसाब से जुर्माने का मूल्य 45.4 करोड़ हुआ और उसे पूर्णांक करते हुए 45 करोड़ रखा गया। जुर्माने की राशि को इस्तेमाल करने के लिए एक समिति का गठन किया गया है। इसमें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड को नोडल नोडल एजेंसी बनाया गया है। विकास के नाम पर ग्रामीणों के जीवन को अस्त व्यस्त करने और पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने पर NGT के इस फैसले से अंकुश लगेगा। एक्सप्रेसवे विकास की जरूरत है, मगर गांव के जोहड़, चरागा, नाले, पेड़ आदि को नुकसान पहुंचाए बगैर भी यह हो सकता था। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।